Hello friends, welcome back my YouTube channel Mr.R.Sharma. तो दोस्तों, हम आज जो शुरू करने वाले हैं, मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि जो आज से हमारा लेक्चर स्टार्ट होगा वो होगा जो पीजीटी का एग्ज़ाम है, हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा जो करवाया जा रहा है पीजीटी एग्ज़ाम, और हिंदी के विषय में हम बात करेंगे। ठीक है, पीजीटी हिंदी का जो सिलेबस है उसके बारे में अभी कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि जो अगर तो पुराने पैटर्न की हम बात करते हैं, जो पुराना पैटर्न था अभी तक का, उसमें क्या था कि आपको 85 क्वेश्चन करने होते हैं और जिसमें से आपके 65 जो क्वेश्चन है वो आपके सब्जेक्ट के होते हैं। पैंसठ प्रश्न कैसे होते हैं जो आपके हिंदी से संबंधित होंगे, और 10 प्रश्न आपके क्या होंगे, एचपीजी के, के होंगे, और 10 ही प्रश्न आपके क्या होंगे, इंडिया जी के और वर्ल्ड जी के तथा करंट अफेयर, इनको मिलाकर होते हैं। ठीक है, और इस तरह जो अभी तक का पैटर्न है वो 85 क्वेश्चन का होता था, जिसमें आपको क्या है पैंसठ प्रश्न हिंदी के, जिसमें आपका ग्रामर भी इसी में ही समाहित होगा, काव्यशास्त्र, पाश्चात्य काव्यशास्त्र या भारतीय काव्यशास्त्र की बात करें वो भी इसी में होगा, गद्य पद्य भी इसी के अंतर्गत ही आता है। ठीक है, तो लेकिन जो अब नया पैटर्न जिसमें बताया जा रहा है कि जो आपकी 15 नंबर की जो मार्किंग होती थी दस्तावेजों की, डॉक्यूमेंटेशन जो होती थी, वो अब समाप्त कर रहे हैं। अगर वो समाप्त हो जाती है तो अब आपको पिचासी के स्थान पर क्या है, कितने प्रश्न आएंगे, 100 प्रश्न आएंगे। और मेरे अनुसार अगर ऐसा है तो जो आपका कॉलेज कैडर का सिलेबस रहता है, कॉलेज कैडर में क्या होता है कि आपको 80 प्रश्न क्या होते हैं अपने विषय के होते हैं, जैसे हिंदी के आपका विषय है तो 80 प्रश्न क्या होंगे, हिंदी के होंगे, 10 प्रश्न क्या होंगे एचपीजीके के, और 10 ही प्रश्न क्या होंगे इंडिया जीके के होंगे। ठीक है, तो इस तरह का ये जो पैटर्न है वो रहता है कॉलेज कैडर का। हो सकता है कि ये वाला पैटर्न अपना ले, या फिर क्या है कुछ इजाफा, जैसे पैंसठ ये आपके हिंदी के आते हैं तो कुछ इसमें थोड़े जोड़ दिए जाएंगे, और जो भी होगा वो आपको अभी जब नोटिफिकेशन जारी होगी मार्च के महीने में, इसकी नोटिफिकेशन जारी होने की उम्मीद है कि पीजीटी का जो आपकी नोटिफिकेशन है वो मार्च में ही सर्कुलेट हो जाएगी सभी को। तो इस आधार पर हमने क्या करना है, तैयारियां करनी है। अब जाहिर सी बात है कि आपको पैंसठ से 80 के मध्य क्या है हिंदी के प्रश्न आने ही आने हैं। तो हम जो है आरंभ करेंगे हिंदी का साहित्य इतिहास। ठीक है जी, चलिए अब हिंदी का जो साहित्य इतिहास है वो आरंभ होता है कब से होता है, इसके पीछे भी विवाद चले हुए हैं। तो सबसे पहला है कि जो हिंदी साहित्य का इतिहास है उसको लिखने की परंपरा किसने शुरू की, किसने इसको एकत्रित करने का प्रयास किया। अब जैसे बात करते हैं कि जो सबसे पहला हिंदी साहित्य का इतिहास है वो कब लिखा गया, अठारह में लिखा गया। किसके द्वारा लिखा गया था? ये लिखा गया था आपका गार्सा दातासी के द्वारा, एक जो फ्रेंच विद्वान थे उन्होंने लिखा था। लिखने की परंपरा कब से हुई? अठारह सौ उनतालीस। अर्थात अगर आपसे पूछ ले कि हिंदी साहित्य लेखन परंपरा का आरंभ कब से होता है, तो 19वीं शताब्दी से होता है। कब से? 19वीं शताब्दी से इसका आरंभ होता है, जो आपका हिंदी साहित्य का इतिहास लेखन परंपरा है। ठीक है जी। लेकिन अब कोई परंपरा कैसे होगी? अगर आपने कोई काम करना है तो उस काम के लिए आपको कुछ आवश्यकताएं होती है, ज़रूरतें होती हैं। अगर आप फॉर एग्जांपल क्या है, कोई घर में आप क्या है रोटी ही बनाते हैं, ठीक है, तो उसके लिए क्या है, रोटी एकदम पक जाती है, उसके लिए कितनी चीज़ें होती है, गेहूं लेके आएंगे, उसको पिसाने लेके जाएंगे, उसको वापसी लेके आना है, उसमें आप पानी डालेंगे। मतलब जब आप कोई चीज़ निर्मित करते हैं उसके लिए आपको कोई चीज़ ना कोई चीज़ आवश्यकता होती है, सोर्सेज होते हैं जहाँ से कोई चीज़ आप कलेक्ट करते हैं, डाटा कलेक्ट करते हैं या कोई चीज़ सामग्री कलेक्ट करते हैं। तो जो आपका हिंदी साहित्य का इतिहास है उसको लिखने के लिए भी क्या है, कुछ स्रोत की आवश्यकता पड़ी। कहाँ कहाँ से डाटा कलेक्ट किया गया कि हाँ यहाँ से हमने डाटा कलेक्ट किया, इस आधार पर हमने ये ग्रंथ लिखा है। तो हम जो सबसे पहले बात करने वाले हैं वो करेंगे कि जो ये हिंदी साहित्य का स्रोत ग्रंथ है वो कौन-कौन से, कहाँ-कहाँ से आपका ये डाटा लिया गया। और उससे भी पहले जो महत्वपूर्ण बात है वो क्या होती है कि जो ये हिंदी साहित्य का इतिहास है इसमें एक साहित्य शब्द जुड़ा हुआ है, एक इतिहास शब्द जुड़ा हुआ है, दोनों में दोनों का अर्थ पता होना चाहिए। अब इतिहास तो सभी को पता है कि इतिहास किसे कहते हैं हम, ठीक है। इतिहास क्या होता है कि जो अतीत के तथ्य होते हैं, ठीक है, जो अतीत में बीते हुआ जो समय है, अतीत के जो तथ्य होते हैं उनका विश्लेषणात्मक ढंग से क्या करना है, कालक्रम ढंग से, कालक्रमानुसार ढंग से हम उनका विवरण देते हैं तो इतिहास कहलाता है। और साहित्य क्या कहलाता है? अगर साहित्य की बात करें तो साहित्य शब्द भी बना कैसा है? साहित्य शब्द बना है स धन हित धन य। स मतलब साथ, हित, जो सबके हित की बात करे, जो हित की बात करता है वही साहित्य कहलाता है। जो सबके हित की, मतलब किसी के पक्ष की बात करे, ऐसा नहीं है कि आपने कोई साहित्य लिख दिया लेकिन उसका कोई औचित्य भी होना चाहिए, किसी के हित की बात भी उसमें होनी चाहिए, किसी का विश्लेषण अगर आप कर रहे हैं वो चीज़ क्या है, किसी ना किसी के हित की बात होनी चाहिए। तो साहित्य शब्द का जो शाब्दिक अर्थ है वो क्या होता है कि सहित, जिसमें किसी के हित की बात की गई हो वही एक प्रकार से क्या कहलाएगा, साहित्य कहलाएगा। अगर हम आचार्य रामचंद्र शुक्ल की बात करें तो वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि जो प्रत्येक देश का साहित्य होता है तो वहां की जनता की चित्तवृत्तियों का एक संचित प्रतिबिंब होता है। क्या बोलते हैं कि जो आपका साहित्य है वो क्या होता है कि प्रत्येक देश की जो जनता है, जो प्रत्येक देश का साहित्य है वो वहाँ की जनता की जो चित्त वृत्तियाँ होती है, जो उसके मन के बातें होती है, उनका प्रतिबिंब, उनकी ही छाया एक प्रकार से साहित्य होती है। फॉर एग्जाम्पल आज की बात कर रहे हैं हम, अब आज का जो युग है 21वीं सदी का युग है, ठीक है, आज के मनुष्य के हृदय में क्या बातें हैं, उनका व्यवहार कैसा है, उनका स्थिति कैसी है, उन चीज़ों का प्रभाव, प्रतिबिंब एक प्रकार से छाया कहाँ दिखती है, साहित्य पर दिखती है। तो वही बात इन्होंने की आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, उन्होंने क्या कि कोई भी साहित्य क्या होता है, वहाँ की जनता की जो चित्त वृत्तियाँ होती है, उनके मन की जो वृत्तियाँ होती है, विशेषता होती है, उनका प्रतिबिंब ही क्या है, साहित्य कहलाता है। ठीक है, चलो ये तो बात होगी कि साहित्य क्या है और इतिहास क्या है। अब जो पॉइंट डलेगा वो क्या डलेगा कि साहित्य स्रोत या इतिहास ग्रंथ स्रोत। ठीक है, इतिहास, सॉरी इसमें लिखना आपने पॉइंट डालना कि साहित्य इतिहास स्रोत ग्रंथ, कि जो आपने साहित्य का इतिहास लिखा है, हम किसकी बात कर रहे हैं, हिंदी की, ही हिंदी साहित्य इतिहास स्रोत ग्रंथ, कि जो ये हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा गया, इसके लिए आपको कहाँ कहाँ से सोर्सेज, कहाँ कहाँ से डाटा कलेक्ट किया हुआ है, उन स्रोतों के बारे में बात करनी। और क्वेश्चन आ सकता है कि हाँ जी बताइए निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ है जो एक स्रोत ग्रंथ के रूप में सिद्ध हुआ है, तो उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। ठीक है, सबसे पहली अगर हम चर्चा करते हैं, एक प्रसिद्ध ग्रंथ आता है भक्तमाल। ठीक है, भक्तमाल एक ग्रंथ है। अब जो भक्तमाल ग्रंथ है वो किसके द्वारा लिखा गया है और कब लिखा गया है, इसके बारे में क्वेश्चन आता है। सबसे पहली बात है जो भक्तमाल ग्रंथ है वो लिखा गया है पंद्रह सौ पिचासी, एट्टी फाइव ईस्वी में, पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी में लिखा गया एक ग्रंथ है। ठीक है, जिसमें क्या किया गया है, भक्तों का विवरण किया गया। कितने भक्तों का वर्णन किया गया है इसमें, इसमें क्वेश्चन आता है कि बताइए भक्तमाल जो रचना है इसमें कितने भक्तों का वर्णन किया गया है। इसमें 200 भक्तों का क्या किया गया है, उनके चरित्र का चित्रण किया गया। एक चरित्र होता है, एक चरित्र होता है। क्या होता है, एक चरित्र होता है, एक चरित्र होता है। जैसे आपने सुना होगा अगर रामचरित मानस, वहां रामचरित्र नहीं आता, वहां रामचरित मानस, एक चरित्र होता है। अब चरित्र और चरित्र में क्या है, अब जो चरित्र है वो होता है एक प्रकार से हम कह सकते हैं क्षणिक या आंशिक।
जो आप कहते हैं कि हाँ जब आप किसी न्यू संस्थान में क्या जाते हैं, नए संस्थान में प्रवेश के लिए जाते हैं तो आपसे पूछा जाता है कि हाँ जी अपना चरित्र प्रमाण पत्र लेके आइए। वहाँ चरित्र प्रमाण पत्र नहीं होता, चरित्र प्रमाण पत्र होता है कि आपका पिछला रिकॉर्ड क्या है, जो आप इससे पिछले वाले संस्थान में जहाँ भी आप थे वहाँ से आपका रिकॉर्ड मांगा जाता है कि आप कहीं पिछले स्कूल में जहाँ पढ़ रहे थे वहाँ पर आपका क्या रिकॉर्ड है। तो वो आंशिक हुआ, क्षणिक हुआ, कुछ समय का हुआ, लेकिन जो चरित्र होता है वो पूरे जीवन का एक विवरण दिया जाता है सामूहिक रूप से। तो वो क्या होगा, चरित्र और चरित्रण। अगर हम बात करें तो चरित्र जो आप, चरित्र जो आपका है वो आपका कैसा होता है, तत्सम शब्द है और ये आपका तद्भव शब्द होता है, ठीक है। चलिए, तो जो भक्तमाल रचना है इसमें कितने भक्तों का विवरण किया गया है? इसमें 200 भक्तों का वर्णन किया गया है। कब लिखी गई है? पंद्रह ईस्वी में लिखी गई है। और अगर संवत पूछ ले तो इसमें कितने जोड़ लेने हैं आपने? सत्तावन आगे जोड़ लेने, तो कितना होगा ये आपका 1642 विक्रमी संवत, ठीक है। अगर आपसे पूछ ले कि कब कौन से संवत की है, 1642 संवत की है, किसके द्वारा लिखी गई है, ये भी क्वेश्चन आता है। किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है नाभादास के द्वारा। किसके द्वारा? नाभादास, ठीक है। यहीं से क्वेश्चन आ जाता है कि यहाँ जी नाभादास द्वारा जो रचना लिखी गई है, नाभादास किसके शिष्य थे? नाभादास जो थे वो थे आपके अग्रदास के शिष्य, ठीक है। नाभादास किसके शिष्य थे? तो अग्रदास के ये क्या थे? शिष्य थे। फिर आता एक क्वेश्चन आया हुआ था कि जो आपके डॉक्टर नागेंद्र थे शायद, हाँ डॉक्टर नागेंद्र के अनुसार इस रचना का समय क्या है, पूछा गया है पहले। तो डॉक्टर नागेंद्र ने इस रचना का जो समय है वो पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी बताया है। क्या है? पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी बताया है। किसने? डॉक्टर नागेंद्र के द्वारा, ठीक है जी। डॉक्टर नागेंद्र के द्वारा इस रचना का समय क्या बताया गया है? पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी बताया गया है। अब जो ये पंद्रह सौ पिचासी है वो किसने माना है? रामकुमार वर्मा कहते हैं कि जो इसका समय है वो क्या है, सोलह सौ बयालीस संवत है, ठीक है। तो जो रामकुमार वर्मा, डॉक्टर रामकुमार वर्मा है, उन्होंने कौन सा समय बताया? सोलह सौ बयालीस संवत अर्थात पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी। और जो आपके डॉक्टर नागेंद्र हैं उन्होंने इस रचना का समय क्या बताया है? पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी बताया, ठीक है। एक और क्वेश्चन यहां से आया हुआ था कि जो ये रचना है वो कितने छप्पयों में लिखी गई है, ठीक है। जो आपकी भक्तमाल रचना है वो कितने छप्पयों में लिखी गई है? छप्पय तो पता होंगे, 316 छप्पयों में लिखी गई रचना है। जो भक्तमाल रचना है वो कितने छप्पयों में लिखी गई है? 316 छप्पयों में लिखी गई है।
316 छप्पे। छप्पे एक प्रकार का क्या है? छंद है। क्या है? छप्पय एक प्रकार का छंद है और कैसा है? विषम मात्रिक छंद होता है। विषम मात्रिक छंद होता है कि, और विषम मात्रिक छंद होता है और जिसके की चरण की बात करें हम तो इसमें छह चरण होते हैं। इतना वैसे नहीं तुम्हारे को कुछ पता रखना है, लेकिन फिर भी थोड़ा ज्ञान रख लो, ठीक है? कि जो आपका छप्पय, आपका जो भक्तमाल रचना है वो कितने छप्पयों में लिखी गई है? 316 छप्पयों में लिखी गई है। और ये छप्पय क्या है? एक छंद होता है, विषम मात्रिक छंद, जिसमें कि कितने होते हैं? छह चरण होते हैं। एक इसमें आपका जो दो छंदों का मिश्रण होता है, एक आपका रोला छंद होता है और दूसरा कौन सा होता है? एक उहला छंद होता है। कौन कौन सा? एक तो आपका रोला छंद होता है और एक आपका क्या है? उहला छंद होता है। इन दोनों का मिश्रण ही क्या है? छप्पय छंद होता है। रोला का तो बार बार पूछा जाता है कि जी बताइए रोला छंद में कितनी मात्राएं होती है, तो इसमें 24 मात्राओं वाला एक ही जो छंद है, इसके प्रत्येक चरण में 24 मात्राएं जो होती है, इस तरह का कुछ है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया भक्तमाल की चर्चा की भक्तमाल की रचना कब लिखी गई, कितने भक्तों का चित्रण किया गया है, ठीक है, किसके द्वारा लिखी गई है, किसने इसका समय क्या माना है, कितने छप्पयों में लिखी गई है, ये सारी चीज़ें जो है वो इसमें मैंने आपको बता दी, ठीक है। अब जो दूसरा ग्रंथ है वो है आपका, एक आता है, ये पेन नहीं चल रहा है, ठीक है, एक आता है चौरासी वैष्णवन की वार्ता, ठीक है, वार चौरासी वैष्णवन की वार्ता और दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता। दूसरा जो स्रोत ग्रंथ है वो एक तो हो गया आपका चौरासी वैष्णवन की वार्ता और तीसरा कौन सा हो गया? दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता। मैंने इकट्ठे क्यों लिख दिए? क्योंकि जो आपका ये दोनों रचनाएं हैं वो एक ही व्यक्ति द्वारा लिखी गई है। किसके द्वारा लिखी गई है और किसका इसमें वर्णन किया गया है उसकी बात करते हैं। सबसे पहले तो इसका समय लिखना है। दोनों रचनाएं जो है वो भक्तमाल से पहले की लिखी गई है और जो इन दोनों रचनाओं का समय है वो है पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी। क्या है? पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी इन दोनों रचनाओं का समय है, ठीक है। अब लिखी किसके द्वारा की गई है? एक व्यक्ति थे गोकुलनाथ, ठीक है, गोकुलनाथ के द्वारा इन रचनाओं को लिखा गया। अब गोकुलनाथ कौन था? गोकुलनाथ आपको जो कृष्ण काव्य धारा है उसमें एक व्यक्ति थे वल्लभाचार्य, ठीक है, वल्लभाचार्य थे, ठीक है। वल्लभाचार्य के पुत्र कौन थे? विठ्ठलनाथ, ठीक है, विठलनाथ। और विठलनाथ का जो आगे पुत्र है वो है गोकुलनाथ, गोकुलनाथ। ठीक है, तो वल्लभाचार्य का पुत्र कौन है? विठलनाथ। और विठलनाथ का पुत्र कौन है? गोकुलनाथ। जो ये गोकुलनाथ है, इसने कौन सी रचना लिखी? एक चौरासी वैष्णवन की वार्ता और एक दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता। ठीक है, पहली बात, जो चौरासी वैष्णवन की वार्ता है, इसमें किन कवियों का, किन भक्तों का या किन वैष्णवन की चर्चा इसमें की गई? जो चौरासी वैष्णवन की वार्ता है, इसमें वल्लभाचार्य के इसमें वल्लभाचार्य के चौरासी शिष्यों की वार्ताओं को संग्रहित किया गया है। ठीक है, क्या किया गया है? वल्लभाचार्य के चौरासी जो इनके शिष्य थे, ठीक है, इनके शिष्यों की वार्ताओं को संकलित करके लिखा है किसने? गोकुलनाथ ने। और दूसरी है दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता। ठीक है, इसमें किसमें किया गया? अपने पिता विठलनाथ। ठीक है, इसमें क्या है? अपने पिता विठलनाथ के दो सौ बावन शिष्यों की वार्ताओं को संग्रहित करके लिखा गया है। ठीक है जी, दो रचनाएं बोली मैंने, दो आपके रचनाएं हैं। चौरासी वैष्णवन की वार्ता जिसमें वल्लभाचार्य के चौरासी जो आपके शिष्य थे उनका वर्णन किया गया है, उनकी वार्ताओं को संग्रहित करके लिखा गया है। दूसरी कौन सी बोली मैंने आपको? दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, विठलनाथ के दो सौ बावन शिष्यों का जिक्र किया है, उनकी वार्ताओं को संग्रहित कर लिया। ठीक है, अब जो ये ग्रंथ है किस प्रकार का ग्रंथ है, लिख लेना कि ये क्या है, एक वार्ता साहित्य है जिसमें वार्तालाप का वर्णन है, इसमें वार्ताओं को लिखा गया है, वार्ताओं को संग्रहित करके। जाहिर सी बात है, जब वार्ताओं की बात होती है तो वो कैसा होगा, गद्य पद होता है। इसकी भाषा कैसी है, भाषा कैसी है, तो इसकी भाषा है ब्रज और रूप कैसा है, गद्य। ध्यान रखना है, वार्ता की हम बात करते हैं तो वार्ताएं गद्य में की जाती है। अब ऐसा तो नहीं है कि आपने किसी से बात करनी है तो आप उसको गाने के तौर पर करेंगे, आप क्या है सीधी सीधी बात करेंगे, आप कहाँ जा रहे हैं, क्या नाम है, तो मतलब गद्य रूप जो है वो वार्ताओं का रहा है। और भाषा कौन सी रही है इसकी, ब्रज भाषा जो है इस ग्रंथ की रही। ठीक है, इसमें जो आपको क्वेश्चन यहां से आया हुआ था पीजीटी के लिए तो हो सकता है ना भी आए, लेकिन ये क्वेश्चन पहले उठा हुआ है कि बताइए वैष्णवन की जो ये वार्ता है, वार्ता जो साहित्य लिखा गया गोकुलनाथ के द्वारा, इससे किस प्रकार की सहायता ली गई, मतलब इससे जो स्रोत ग्रंथ इसको माना गया है इससे लिया क्या गया है। पहली बात इसमें क्या है, जो पुष्टि मार्ग है, पुष्टि मार्ग जो भक्ति है, पुष्टि मार्गीय भक्ति का वर्णन या उसकी पुष्टि कैसे की गई, उसका विस्तार कैसे हुआ, तो वो पहली बात है यहीं से लिया गया है कि जो पुष्टि मार्गीय कवि हैं उनका विवरण हमने कहाँ से लिया हुआ है, वैष्णवन वार्ता से लिया हुआ है। दूसरी बात है जो आपका कृष्ण साहित्य है, कृष्ण साहित्य है उसकी अगर उत्पत्ति की हमने बात से कहीं से ली है तो कृष्ण साहित्य जो आपका आता है, कृष्ण काव्यधारा है, उसकी जो उत्पत्ति का अगर हमने अध्ययन किया है, ज्ञात किया है, तो कहाँ से किया है, इन वार्ताओं ग्रंथ से लिया है, वार्ता साहित्य से लिया हुआ है। ठीक है जी, चलिए उसके बाद जो चलते हैं वो है आपका अगला साहित्य ग्रंथ, साहित्य ग्रंथ नहीं सॉरी, आपका स्रोत ग्रंथ जो है वो है, अब कौन सा है उसके बारे में जिक्र करेंगे। रचना सुनी होगी आपने एक कवि माला, जो कि बड़ी प्रसिद्ध रचना है। कवि माला किसके द्वारा लिखी गई है, कब लिखी गई है, उसका जिक्र करेंगे। ठीक है, जो अगली चौथी रचना है वो क्या है, कवि माला। ठीक है, कवि माला सबसे पहले तो इसका समय पूछा जाता है, 1655 ईस्वी में जो ये रचना है वो लिखी गई है। 1655 ईस्वी में कवि माला नामक रचना लिखी गई है। ठीक है, अब किसके द्वारा लिखी गई है, वे एक व्यक्ति थे तुलसी, जो आपके भक्ति काल के तुलसीदास हैं वो नहीं है ये, ये एक तुलसी नामक अन्य व्यक्ति थे जिन्होंने कवि माला नामक रचना लिखी। कब लिखी, 1655 ईस्वी में लिखी है जी। ठीक है जी, चलिए अब है कि इस रचना से कौन-कौन से कवियों ने अपने साहित्य में सहायता ली है। एक तो आपका शिव सिंह सेंगर और जॉर्ज ग्रियर्सन। ठीक है, शिव सिंह सेंगर और जॉर्ज ग्रियर्सन, इन दो साहित्यकारों ने क्या है मुख्य रूप से इस ग्रंथ की सहायता ली है। और कवि माला में जो है आपके कितने कवियों को संग इकट्ठा किया हुआ है, कितनों का विवरण किया है, तो 75 पिछहत्तर कवियों का जो परिचय है, वर्णन है, वो कवि माला नामक रचना के अंतर्गत किया गया है। किसने लिखी है? तुलसी के द्वारा। तुलसीदास नहीं भक्तिकाल वाले, ये अन्य कवि हैं। एक तुलसी कब की है? 1655 ईस्वी में। और इस ग्रंथ में कितने कवियों को स्थान दिया गया है, कितने कवियों का वर्णन किया गया है? 75 पिछहत्तर कवियों का वर्णन किया है। और इस ग्रंथ का जो मुख्य प्रयोग है वो किसके द्वारा किया गया है? शिव सिंह सेंगर और जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा इसका ग्रंथ प्रयोग किया गया। ठीक है, उसके बाद है एक रचना आती है कालिदास हजारा।
कालिदास हजारा, ठीक है, बड़ी प्रसिद्ध रचना है कि कालिदास हजारा नामक एक रचना है। किसके द्वारा लिखी गई है, कब लिखी गई है? 1718 ईस्वी में। कब? 1718 ईस्वी में कालिदास त्रिवेदी द्वारा लिखी गई है। ठीक है, कालिदास त्रिवेदी द्वारा लिखी गई है। जो आपके कालिदास संस्कृत वाले हैं वो ये वाले नहीं हैं, वो अन्य कवि हैं। ठीक है, कालिदास हजारा नामक रचना 1718 में लिखी गई है। किसके द्वारा? कालिदास त्रिवेदी के द्वारा इस रचना को लिखा गया है। कितने कवियों को इसमें स्थान दिया गया है तो आपसे पूछ ले तो 212 कवियों का इसमें क्या किया गया है, जिक्र किया गया है। ठीक है, 200 कवियों का, 212 कवियों का इसमें जिक्र किया गया है। कितने पद्यों में? 1000 पद्यों में इसको बांटा गया है, लिखा गया है। 1000 पद्य रूप इसमें लिए गए हैं। और कितने कवि हैं? दो हजार, सॉरी, दो सौ बारह जो इसमें है वो कवि लिए गए हैं। ठीक है, किस प्रकार का ग्रंथ है ये? एक कवि वृत्त संग्रह है। कैसा है? जैसा हमने पिछला किया था वार्ता साहित्य, तो ये कैसा है? कवि वृत्त संग्रह है या साहित्य। यह एक कवि वृत्त साहित्य है या कवि वृत्त ग्रंथ है। ठीक है जी। अच्छा, शुक्ल जी ने इस रचना के विषय में एक कथन लिखा था, वो मैं आपको वैसा ही बोल दूं या आप लिख लो कि कवियों के काल आदि के निर्णय में क्या है, कवियों के काल आदि के निर्णय में यह ग्रंथ क्या है, सहायक सिद्ध हुआ है। कि कवियों का जो काल निर्णय करना था कि कौन सा कवि किस काल का है, तो हमें इस रचना से उस चीज़ का पता अधिक लगा है। ये किसका कथन था? ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जी कथन था। ठीक है, अच्छा, इसमें जो वर्णन है, एक और रचना थी इनकी कोई वधु विनोद नाम से। ठीक है, कौन सी है? वधु विनोद। ठीक है, जो आपका स्रोत ग्रंथ है वो कौन सा है, मैंने आपको बता दिया, कालिदास हजारा। किसके द्वारा लिखी गई? कालिदास त्रिवेदी के द्वारा लिखी गई। जो कालिदास त्रिवेदी हैं, इन्होंने क्या है, एक और रचना भी लिखी थी, हालांकि ये स्रोत ग्रंथ नहीं है। जो वधु विनोद है ये क्या है, स्रोत ग्रंथ नहीं है, लेकिन इनकी प्रसिद्धि का आधार ये वाला ग्रंथ भी है। ठीक है जी, इसमें वर्णन किस चीज़ का किया गया है? इसमें किया गया वर्णन नायिका भेद। किस चीज़ का? नायिका भेद का वर्णन इसमें किया गया है। ठीक है, कितने छंदों में इस चीज़ का वर्णन किया गया है? 340 छंदों में नायिका भेद का वर्णन इस रचना में मिलता है, वधु विनोद नामक रचना। ठीक है, तो ये तो रहे आपके क्या जो स्रोत ग्रंथ थे, और थोड़ा मैंने आपको बताया कि जो आपका हिंदी साहित्य का इतिहास है, सॉरी जो इसमें पीजीटी का जो पेपर है इसमें किस तरह से आपके पेपर की जो क्वेश्चनों की डिवाइडेशन है वो कैसे होने वाली है, थोड़ा बहुत करें, ठीक है। अब जो आप ये क्लासेज है वो कंटिन्यू रहेगी और कल से हम जो अगला जो पाठ पढ़ेंगे, अध्ययन करेंगे, भाग होगा वो कौन सा होगा अगला अध्याय, जो आपके इतिहास ग्रंथ है कौन-कौन से लिखे गए, कब लिखे गए, क्या उनकी विशेषताएं हैं, क्या उनमें खामियां रह गई थी, कब लिखा गया, कौन सी पत्रिका द्वारा वो प्रकाशित किया गया, किसने उसकी आलोचना की है, कौन सा ग्रंथ सबसे पहले है, किस भाषा में लिखा गया है, इस चीज़ का हम आगे वर्णन करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।